पड़ता है, इसलिए भोजन बड़े ध्यान से बनाना चाहिए। चिंता, दुख, गुस्से में कभी खाना नहीं बनना चाहिए और हमें क्लियर होना चाहिए हम किसके बने हुए, किसके हाथ का बना हुआ खाना खा रहे हैं। ऐसे ही नहीं पहले ज़माने में लोग अपना खाना अपने साथ लेकर जाते थे, यहाँ तक कि अपनी पानी की बोतल भी अपने साथ लेकर जाते थे, क्योंकि उनको पता था वो जिस घर का पानी पिएंगे उस घर की सारी बातें उनके मन की स्थिति पर आ जाएंगी, क्योंकि पानी वाइब्रेशन को डायरेक्टली अब्जॉर्ब करता है। बड़े ध्यान से लेना चाहिए। इसलिए लोग कहते हैं किस शहर का पानी पिया है, किसके घर का नमक खाया है, वैसे संस्कार बन जाते हैं, क्योंकि अन्न और पानी का डायरेक्ट असर पड़ता है। तो बना सकते हैं प्रसाद रोज घर में, बनाना शुरू करें प्रसाद। जिस घर में प्रसाद बनेगा, जिस घर में पानी अमृत बन जाएगा, वो घर स्वर्ग बन जाएगा। उस घर में सारे देवी देवताएं वाले संस्कार वाले हो जाएंगे, सब देने वाले हो जाएंगे, क्योंकि सात्विक प्योर शक्तिशाली प्रसाद रोज खाते हैं। खाना जहाँ बन रहा है रसोई घर, वहाँ 24 घंटे परमात्मा की याद के गीत चले, मंत्र चले, भजन चले, लेकिन 24 घंटे रसोई घर में चलता रहे। एक एक शब्द जो भोजन में जाएगा, सब्जी, फल, पानी में जाएगा, हाई एनर्जी वाइब्रेशंस, रसोई घर मंदिर बन जाएगा, पूरा घर स्वर्ग बन जाएगा। खाना खाने से पहले, बचपन से सीखा था कि खाना खाने से पहले परमात्मा को याद करना है। कौन कौन 3 टाइम खाना खाने से पहले रुक के पहले भगवान को याद करके फिर खाना खाते हैं? कौन कौन टीवी के रिमोट को याद करके खाना खाते हैं? किसी एक को तो याद करेंगे ही ना। एक मर्यादा बना लीजिए घर की कि खाना खाते समय हमारे घर में टीवी नहीं चलेगा और हमारे घर में कोई फोन अपने पास नहीं रखेगा खाना खाते समय। सिंपल मर्यादा है, न फोन न टीवी खाना खाते समय। खाना खाने से पहले भगवान को याद करके, उसको शुक्रिया करके, और फिर उस भोजन में अपने वो संकल्प डाल के, मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ, मैं शांत स्वरूप आत्मा हूँ, मैं शांति के सागर परमात्मा की संतान हूँ। अपने भोजन और पानी में ऐसे श्रेष्ठ संकल्प डालें, वो प्रसाद बन जाता है। हम सब घर पे प्रसाद बना सकते हैं। तो धन दुआओं के साथ आएगा, अन्न सात्विक खाएंगे, अन्न खाते समय फोन और टीवी ऑन नहीं रहेगा, और मन के लिए सुबह का पहला घंटा ज्ञान के साथ शुरू होगा। नो फोन नो टीवी सुबह का पहला घंटा और रात का आखिरी घंटा। कुछ नेगेटिव।